Welcome to my channel Tips Theatre channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, बालों का सफ़ेद होना बहुत साधारण सी बात है और जब हमारे बाल कुछ सफ़ेद होते हैं तो हम उसे या फिर उखाड़ देते हैं, तोड़ देते हैं या फिर केमिकल वाले डाई का इस्तेमाल कर लेते हैं। कभी भी केमिकल वाले डाई का इस्तेमाल आप लोगों को नहीं करना चाहिए, हमारे सारे के सारे बाल सफ़ेद हो जाते हैं। बहुत ही बढ़िया होम रेमेडी आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ दोस्तों, जिससे आपके बाल ना पूरे सफ़ेद होंगे बल्कि उनमें कालापन आना स्टार्ट होगा, बालों का झड़ना रुकेगा, बालों की ग्रोथ अच्छी होगी और साथ ही साथ बालों की लंबाई बढ़ना स्टार्ट होगी। वैसलीन, आपको लग रहा होगा अरे वैसलीन तो हम चेहरे पर लगाते हैं, स्किन पर लगाते हैं, परंतु बालों के लिए भी वैसलीन बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। आप वैसलीन की मदद से अपने बालों की लंबाई को बढ़ा सकते हैं, जो बाल आपके डैमेज हो गए हैं उन्हें वापस रिपेयर कर सकते हैं। दो मुँहे बाल की समस्या बिल्कुल दूर होगी। साथ ही साथ जो वैसलीन होती है दोस्तों, इसमें कुछ ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो हमारे बालों को हाइड्रेट करते हैं, बालों को नरिश करते हैं। वैसलीन हमारे बालों को सॉफ्ट बनाती है, हमारे बालों को शाइनी बनाती है और साथ ही साथ आप ये कह सकते हैं एक्सट्रीमली हेयर ग्रोथ को फास्ट करती है वैसलीन, इतनी ज़्यादा फायदेमंद होती है। एक बड़ा चम्मच भरकर मैंने यहाँ पर वैसलीन ले लिया है। साथ ही इसमें हम डालेंगे कुछ बूंदे नींबू के रस की। बाल टूटने का कारण क्या है दोस्तों? सबसे पहला कारण है बाल झड़ने का जो है दोस्तों ड्राइनेस। यदि हमारे बालों में बहुत ज़्यादा सूखापन होता है, ड्राइनेस होती है, तो हमें हेयर फॉल होता है और वैसलीन हमारे बालों को नमी देती है और इससे हमारा बहुत हद तक के हेयर फॉल रुकता है और बाल जो हमारे उम्र से पहले सफ़ेद होने लगे हैं उनमें कालापन आना स्टार्ट होता है। बालों को पोषण मिलेगा तब तो वे काले होंगे, सफ़ेद क्यों होने लगे हैं कम उम्र में? क्योंकि बालों को अच्छी तरह से न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलते हैं। मैंने आधा नींबू का रस लिया है, आधे से थोड़ा कम ही लिया है, आप देख सकते हैं। और मतलब पाँच से छः ड्रॉप मैंने लेमन जूस की ली है। लेमन क्या करता है दोस्तों, हमारे स्कैल्प में यदि किसी तरह का इन्फेक्शन होता है तो इन्फेक्शन को हटाने का काम करता है लेमन जूस। हमारे बालों की जड़ों को साफ करता है, क्लीन करता है, क्योंकि यदि हमारे बाल गंदे होंगे, हमारे बाल स्कैल्प में किसी तरह का संक्रमण होगा तो भी हमें हेयर फॉल होता है। लेमन हमारे स्कैल्प को क्लीन करने के साथ ही साथ दोस्तों हमारे बालों को मजबूत भी बनाता है। और इस रेमेडी में आपको कम से कम पाँच से छः ड्रॉप लेमन जूस का इस्तेमाल करना है। नारियल का तेल, कोकोनट ऑयल हम सब के घर पर होता है। बालों की जड़ों पर पहुंचकर हमारे हेयर फॉलिकल को स्ट्रांग बनाता है, जिससे हमारे बाल टूटना बंद होते हैं, साथ ही साथ हमारे बालों में कालापन आता है। सफ़ेद बाल की समस्या इसीलिए ज़्यादा बढ़ गई दोस्तों, हम लोग बहुत ज़्यादा केमिकल वाला ट्रीटमेंट कराते हैं, ज़रा सफ़ेद बाल देखा और बाज़ार का डाई लगा लेते हैं, बिल्कुल नहीं।
हमेशा होम रेमेडी का इस्तेमाल करें। होम रेमेडी जो होती हैं घरेलू नुस्खे दोस्तों हंड्रेड परसेंट सेफ़ होते हैं, इनमें कोई भी डर नहीं होता है बाल के ख़राब होने का। ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि हम सब लोग इस्तेमाल करते हैं, परंतु सही तरीका हमें पता होना चाहिए। और नारियल तेल जो होता है दोस्तों, हमारे बालों को अच्छा पोषण देता है और जिससे हमारे हेयर सेल हैं वे मजबूत होते हैं, हेयर फॉल रुकता है और न्यू ग्रोथ स्टार्ट होती है। अगली चीज़ जो मैं यहाँ पर ले रही हूँ कपूर, ये वही कपूर है जो हम लोग भगवान की पूजा में इस्तेमाल करें। बिल्कुल छोटा सा टुकड़ा, ये ना सोचे इतना सारा मैंने आपको दिखाने लिया है। ये गोल गोल छोटी छोटी सी टैबलेट के फॉर्म में भी आता है या रेक्टेंगल स्लैब के फॉर्म में भी आता है। जैसा भी मिल जाए आपको भगवान के सामान की दुकान में मिलता है, किसी भी ग्रॉसरी शॉप में कैम्फर बोला जाता है इंग्लिश में मिलता है। बिल्कुल चुटकी भर कपूर आपको डालना है। एंटीऑक्सीडेंट होते हैं कपूर में और सफ़ेद बालों को काला बनाने का काम करता है कपूर। डैंड्रफ को दूर करता है, जो हमारे सिर में कई बार बहुत ज़्यादा रूसी हो जाती है, उससे भी हमारे बाल झड़ते हैं, हमारे बाल सफ़ेद होने लगते हैं। जब बालों को सही तरह से नरिशमेंट नहीं मिलता है तो हेयर फॉल होता है, दो मुँहे बाल होते हैं, बाल हमारे डैमेज होते हैं और बाल सफ़ेद होने लगते हैं। और इस रेमेडी में हम डालेंगे थोड़ा सा पिसा हुआ कपूर। बहुत सॉफ्ट होता है, आसानी से ये क्रश हो जाता है। ये देखिए, मैंने चम्मच से ही इसे दबाया, बस एक चुटकी के करीब करीब आपको इसमें कपूर का इस्तेमाल करना है। ये जो रेमेडी बताई हूँ ना दोस्तों, बहुत अच्छी है, बहुत अच्छा वर्क करेगी और सफ़ेद बाल की जो समस्या है दोस्तों, वह बहुत हद तक के सॉल्व हो जाएगी यदि कुछ दिन तक आप इसका इस्तेमाल करते हैं। सप्ताह में एक बार या वीक में आप कह सकते हैं दो बार भी आप इस रेमेडी को लगा सकते हैं यदि टाइम है तो। आप इसे, जैसे आप लोग बालों में तेल लगाते हैं ना, बस बालों की जड़ों पर लगाएं, हल्के हाथों से मसाज करें। बहुत ज़्यादा मसाज करने से भी हमें हेयर फॉल होता है। मैंने इसमें कुछ बूंदें नारियल की तेल और डाली है, एक चम्मच डाला था, तो one and half tea spoon मैंने कोकोनट ऑयल इसमें ऐड किया है। अच्छे से मिक्स करना है आपको और फिर इसे आपको अपने बालों की जड़ों पर, बालों की लंबाई पर, बालों के एंड्स पर, बालों के छोर पर भी लगाना। आप यकीन मानिए दोस्तों, बहुत अच्छी रेमेडी है, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और चाहें तो सुबह उठकर आप हेयर वॉश कर सकते हैं, आप चाहें तो इसे रात भर लगा रहने दे सकते हैं। इतनी अच्छी ये रेमेडी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत अच्छा इसका रिजल्ट मिलेगा। और सफ़ेद बाल का के कारण आप थोड़ा सा ध्यान भी रखें खाने पीने का। एक आंवला डेली खाएं, आंवला खाने से भी हमारे बालों में कालापन आता है, नेचुरल तरीके से हमारे बाल काले होने लगते हैं। और इस रेमेडी को आप जब लगाएंगे ना दोस्तों, तो आप खुद देखेंगे कि अरे वाह, दूसरे दिन आपको हेयर फॉल होगा ही नहीं, आपको अंतर महसूस होगा। बहुत ही आजमाया हुआ नुस्खा आपके साथ शेयर किया है। वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा।
साथ ही साथ Tips Theatre चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो इस तरह से आपको मसाज करते हुए लगाना, धीरे-धीरे पार्टीशन करते जाएं हल्के हल्के हाथों से। ऑयलिंग करने के बाद या इस हेयर क्रीम को लगाने के बाद आपको हमेशा मोटे दांत वाली कंघी से बालों को सुलझाना है, ताकि हमारे बाल थोड़े से ऑयलिंग करते समय उलझ जाते हैं और थोड़ा सा ज़्यादा टूटते हैं तो हम डर जाते हैं, इसलिए मोटे दांत वाली कंघी से बालों को सुलझाएं। और इसे आप ज़रूर ट्राई करें, बालों को बढ़िया अच्छा पोषण देंगे, आपके बाल मजबूत हो जाएंगे, हेयर फॉल रुकेगा और सफ़ेद बाल की समस्या दूर हो जाएगी। तो सफ़ेद बाल आपके बिल्कुल काले होना स्टार्ट होंगे दोस्तों, यदि इस रेमेडी को आप ट्राई करेंगे तो। और साथ ही साथ बहुत तेज़ धूप में जाएं तो थोड़ा सा बालों को कवर करके जाएं, बालों की साफ़ सफाई का भी अच्छा ज़्यादा ध्यान रखें दोस्तों, ताकि बाल हमारे बालों को हमेशा पूरे समय मॉइस्चर मिलता रहे, नमी मिलती रहे और हेयर फॉल होने ना पाए। तो आप इसे।